Hi friends, welcome to my channel easy knitting classes. तो गाइस कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स काफ़ी सारे लोग ना एक से दो साल के बच्चों के फुल स्वेटर का मेजरमेंट पूछना चाह रहे हैं। बहुत से comment कमेंट्स आते हैं मुझे। वैसे मैंने एक वीडियो डाला हुआ है इसका, लेकिन वो मैंने थोड़ा सा शॉर्ट में बनाया होता। आज मैं थोड़ा डिटेल में बताऊंगी आपको कि एक से दो साल का नाप क्या होता है। तो सबसे पहले आप बॉर्डर पे जब फंदे डालेंगे, यहाँ पे सबसे पहले स्टार्टिंग फ्रंट बैक बॉर्डर के फंदों से होगी। तो बैक और फ्रंट में दोनों तरफ एक ही जैसे फंदे रहेंगे, ठीक है। तो एक से दो साल के बच्चों का आप सेवेंटी स्टिचेस डाल लीजिए, बढ़िया रहता है, ठीक रहता है सत्तर फंदों पे, ठीक है। सत्तर आपको मैं फिट और परफेक्ट नाप बता रही हूँ, मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगी, ज़्यादा बड़ा एक से दो को ही आएगा। तो उसके बाद जब आप इंक्रीज करते हैं ना फंदे, तो आप सेवेंटी टू से सेवेंटी फोर कर लीजिए, सेवेंटी टू से सेवेंटी फोर, ज़्यादा मत बढ़ाइएगा, नहीं तो फिर वो थ्री से फोर ईयर में चला जाएगा, ठीक है। इतना कर लीजिएगा। उसके बाद आप इसकी लेंथ बनाते हुए जाएंगे तो लंबाई कितनी बनानी है, बॉर्डर से लेके आर्म होल तक, आर्म होल तक लेंथ। देखो मैं जो लिख रही हूँ ना उस पर मत देखिएगा, ये जो स्वेटर रखा है मेरे पास यहाँ पे, इसके हिसाब से मैं आपको बताती हूँ। ये स्वेटर बड़ा है, तीन चार साल के बच्चे का है, इसी में से मैं आपको नाप निकाल के बताऊंगी, ठीक है। आप कहीं नोट करते जाइएगा। देखो इसकी लेंथ मैंने बनाई है इलेवन। देखिए वो स्वेटर बहुत बड़ा था, अब मैं यहाँ पे परफेक्ट एक से दो साल के बच्चे का स्वेटर लेकर आई हूँ, तो आप इसका देख लीजिए, ठीक है। ये रेडीमेड स्वेटर है, कोई बात नहीं, लेकिन मैं इसी में से आपको नाप बताऊंगी। अब आप इसकी जो लेंथ बनाएंगे जब आप अपने स्वेटर की, तो वो बनाएंगे यहाँ से, देखिए बॉर्डर से आप नाप लीजिएगा सात इंच है, तो आप यहाँ पे आठ इंच बना लीजिएगा, साढ़े सात या आठ इंच, ठीक है। तो साढ़े सात मैं प्रेफर करूँगी, साढ़े सात इंच बनाइएगा, seven point five inches, seven point five inches. उसके बाद ये जो आर्म होल है उसकी कटिंग दीजिएगा, आर्म होल की, आर्म होल कटिंग। तो आप तीन दो एक, तीन दो एक, ठीक है, ये कटिंग कर दीजिएगा दोनों साइड से। ये देखो तीन दो एक, तीन दो एक, दोनों साइड से कटिंग करना। उसके बाद यहाँ से लेके यहाँ तक, देखो यहाँ पे आर्म होल से लेके शोल्डर तक आपको कितना बनाना है बताती हूँ।
5.5 इंचेस, ठीक है, 5 इंच भी चल जाएगा। आर्म होल से शोल्डर तक 5.5 इंच, 5.5 इंच। बैक कला, बैक नेक जो है वो मत कट कीजिएगा, ठीक है। अब फ्रंट नेक की बात करते हैं। फ्रंट नेक, तो फ्रंट नेक आप यहाँ पे कितनी दूरी से कट करेंगे ये देखिएगा। यहाँ पे आपने शोल्डर कट की है, देखिए। वैसे तो ये तो छोड़िए, यहाँ पे मत देखिएगा, लेकिन मैं अपना तरीका बताती हूँ। अगर आपने 5.5 इंच है तो 2 इंच बनाने के बाद आपने नेक कट कर देना है, 2 इंच बनाने के बाद। फंदों का मेजरमेंट मैं इसलिए नहीं बताऊंगी कि आपके स्वेटर में कितने फंदे हैं, कितने जो भी आप रखेंगे उस हिसाब से नेक कट कर दीजिएगा। बस शोल्डर पे जो फंदे हैं 12 फंदे या 14 फंदे छोड़ दीजिएगा। जैसे 70 फंदे डाले हैं तो 14 14 28 छोड़ के दोनों तरफ से, दोनों तरफ के 28 छोड़ के 70 में से तो यहाँ पे कितने बचे, 42 स्टिचेस हैं, ठीक है। तो आप जैसे 10-10 शोल्डर, 12 या 14 मान लीजिए, 14 दूनी 28, आपने 14 फंदे छोड़ दिए शोल्डर पे, 28 हो गए तो आपके पास बचे 42 स्टिचेस, ठीक है। 42 में से जब मैं, जब आप राउंड नेक काट कट करेंगे तो 42 में से आप 22 एक साथ घटा दीजिए, फिर 20 फंदे जो बचेंगे आपके पास वो 10 फंदे इधर, 10 फंदे इधर, एक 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 करके घटाइएगा जब तक आपकी ये लेंथ नहीं कंप्लीट हो जाती नेक की, ठीक है। तो ऐसे राउंड नेक कट कर दीजिएगा। और वी नेक, वी नेक के मैंने वीडियो बनाए हुए अलग से, वहां पे देख लीजिएगा, ठीक है। और अगर कुछ लोग कहते हैं कॉलर वाला नेक, हुड वाला नेक, तो जब वो स्वेटर बनाएंगे उसी का, उसी के हिसाब से पता चलेगा कि आप पट्टी का कितना ले रहे हैं। तो इसमें पॉसिबल नहीं होता, ये मैं आपको बेसिक नाप बता रही हूँ, ठीक है। इसके बाद ये हो गया, सेम बैक पार्ट बनेगा। अब टोटल लेंथ वाले आ जाओ, जो उनको, जिनका क्वेश्चन रहता है कि टोटल लेंथ कितनी बनानी है स्वेटर की, तो टोटल लेंथ मैं बताती हूँ आपको। यहाँ से ये देखो 12 इंच है, 12 इंच आप टोटल लेंथ ले लीजिए बच्चों की स्वेटर की, 12 इंच, ठीक है। सेम बैक पार्ट बनेगा, बस नेक कटिंग नहीं होगा। अब यहाँ पे स्लीव्स की बात आती है। एक चीज आप देखिएगा, स्लीव्स की लेंथ आपको कितनी रखनी है, यहाँ आर्म होल तक, यहाँ से लेके आर्म होल तक, ये चीज ध्यान दीजिए। आप स्लीव्स जब आपकी बन जाए तो आप पहले स्लीव्स को नापिएगा बॉर्डर से इस तरह से आप तो स्लीव्स की लेंथ इस तरह से नापिएगा। तो जितनी यहाँ से यहाँ तक लेंथ होती है उतनी ही आपको बाजू की बॉर्डर से आर्म होल तक रखनी होती है, ठीक है। तो जो भी लेंथ होगी आपको सेम उतनी ही रखनी होगी आपके स्वेटर के हिसाब से। और टोटल लेंथ आपको मैं बताती हूँ, टोटल जब आर्म होल की कटिंग हो जाएगी आपकी, मैंने जो एक मेरा लास्ट वीडियो भी मैंने जो share किया है, कल share किया था, उसको आप देख लीजिएगा कि टोटल स्लीव्स की लेंथ किस तरह से निकालते हैं। जो लोग पूछेंगे कि स्लीव्स वर्क कैसे बनाते हैं उनके लिए, तो टोटल लेंथ देखिए यहाँ पे 10 इंच है और यहाँ तक हम हमने निकाली है 8 इंच, क्योंकि यहाँ का ये जो पार्ट है हमारे स्वेटर का वो भी 8 इंच है। तो इस तरह से स्लीव्स की लेंथ कंप्लीट हो जाती है। तो गाइस I hope कि आपको ये पसंद आ गया होगा, जो समझ में आया होगा अच्छी तरह से। और देखिए मैं फिर से कह रही हूँ, हुड और कॉलर ये जो नेक होते हैं प्रॉपर, अगर आप बिगनर्स हैं तो आपको बिल्कुल तरीका समझ में नहीं आएगा अगर मैं यहाँ कॉपी पेन पे लिख के बता दूंगी तो, ठीक है। क्योंकि देखिए पट्टी भी बनाते हुए जाना होता है, साइड से एक एक करके फंदे भी उठाने होते हैं, तो उसके लिए आप वीडियो देख लीजिएगा, फुल वीडियो मैंने बनाए हुए हैं। ये मैंने एक बेसिक नाप बताया था जो कि काफ़ी सारे लोगों की क्वेरी होती है, फुल लेंथ क्या होती है, स्लीव्स की लेंथ क्या होती है, आर्म होल की कटिंग क्या होती है, ये सारा कुछ मैंने बताया था, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा ये, और नहीं समझ में आया हो तो comment करके बताएं। वीडियो पसंद आए वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें, चैनल पर पहली बार आए चैनल को subscribe कर दें, बेल बटन प्रेस कर दें, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से सबसे पहले मिल जाए। और हाँ गाइस, अगर जैसे आप लोगों के क्वेश्चन बॉर्डर पे कितने फंदे डालें, कैसे क्या करें, और जो आप साइज पूछेंगे कि इस साइज में क्या डालें उस साइज में क्या डालें, तो आप उसके लिए कम्युनिटी पे मैंने दो वीडियो share किए हुए हैं, वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा, तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। क्योंकि देखिए ये तो बेसिक नाप मैंने बनाया बताया था, 70 से 72 फंदे आप डाल सकते हैं 1 से 2 साल के बच्चे के लिए। लेकिन अगर आपका बच्चा मान लीजिए बहुत एक्स्ट्रा हेल्दी है, ठीक है, तो उसको मान लीजिए 3 से 4 साल वाला साइज आता है, तो आपके फंदों में गड़बड़ हो जाएगी। तो आप अपने बच्चे के अकॉर्डिंग कर लीजिए, क्योंकि मुझे नहीं पता रहता ना आपके बच्चे का साइज क्या है कैसा है, तो आप अपने बच्चों के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा इसका साइज। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, लाइक करने से मोटिवेशंस मिलती हैं और हम लोग और भी अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने के लिए एक्टिव रहते हैं। इसके बाद मैं जो लोग 2 से 3 साल का बच्चे का साइज़ देखना चाहते हैं वो वीडियो लेकर आऊँगी। वैसे भी ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं होता 2 से 3 साल के बच्चे का। और हाँ, अगर आप लोग कुछ कुछ लोगों का ये क्वेरी हुआ कि इसका ये साइज क्या है, तो देखिए 10 इंच इसकी चौड़ाई है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.